सकते हो और जितने भी लोग टेक्निकल इंडिकेटर्स के दीवाने हैं वो फेल हो जाएंगे। अब यहाँ पर एक चीज़ बहुत तगड़े से काम कर सकती है, फिबोनाची रिट्रेसमेंट। और ये क्यों काम करेगी मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए, इस बाज़ार में अगर मुझे किसी चीज़ पे सबसे ज़्यादा भरोसा होता है वो सिर्फ और सिर्फ फिबोनाची रिट्रेसमेंट है। आप इसको ज़रूर सीखिए और समझने की कोशिश कीजिए कि कैसे ये काम करती है। मैं फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर रहा हूँ और आपको सपोर्ट सिर्फ इसी के हिसाब से बताऊंगा। और देखिएगा वो अगले, अगले हफ्ते जब YES BANK में ट्रेड होगा, देखिएगा इसी के हिसाब से ट्रेड करता है YES BANK की नहीं। और मैं इसमें आपसे कोई रॉकेट साइंस नहीं मांग रहा हूँ। सोलह रुपये से भागना चालू हुआ और इसी के नीचे लोगों ने माल उठाया है, तो बहुत ध्यान से बात को आपको समझना है। आपको मैं जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बता रहा हूँ बहुत ध्यान से उसको नोट डाउन करके रख लीजिएगा। जो पहला और सबसे बड़ा क्रूशियल सपोर्ट है 61.8% वाला, वो है उन्नीस रुपये पर। ठीक है, उन्नीस रुपये यहाँ से कितनी दूर है आप समझिएगा बात को, ढाई परसेंट दूर है। ठीक, अब YES BANK में अगर अगले भी दिन सर्किट लग गया तो इस सर्किट, इस, इस सपोर्ट को कोई सम्मान नहीं मिलने वाला। ठीक, बात आपको समझ में आ गई। तो इसका मतलब क्या है, देखिए जब भी कोई स्टॉक सर्किट वाला हो जाता है तो वहाँ पर सब सपोर्ट काम भी कैसे करे सपोर्ट। आप एक बात सोचिए कि स्टॉक या तो पाँच परसेंट नीचे ही खुल जाएगा या तो खुलते ही तुरंत नीचे जाकर भाग जाएगा, कोई ट्रांजैक्शन हो ही नहीं पाया, तो सपोर्ट काम कैसे करेगा। सपोर्ट का सिंपल सा मतलब ये होता है कि वहाँ पर ट्रांजैक्शन की संख्या बढ़ जाएगी क्योंकि लोग वहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे। तो पहली बाइंग अपॉर्चुनिटी आपको उन्नीस रुपये के आसपास मिल सकती है, अठारह रुपये छियानवे पैसे के आसपास। दूसरी बाइंग अपॉर्चुनिटी आपको दिखेगी अठारह रुपये चालीस पैसे के आसपास, जो कि फिफ्टी परसेंट का रिट्रेसमेंट है। और सबसे बेहतरीन जो आपको मिलेगा thirty eight sorry thirty eight point two, ये मेरे लिए सबसे परफेक्ट है, सत्रह रुपये अस्सी पैसे। यानी कि YES BANK को अगर इस हाल में रुकना है तो सत्रह रुपये अस्सी पैसे पर रुकना है, जो कि यहाँ से अगर आप इस रेट से कंपेयर करेंगे तो आप पाएंगे कि यहाँ से एक डेढ़ रुपये, एक रुपये पैंसठ पैसे के आसपास गिरावट आ सकती है। अब डेढ़ रुपये के आसपास की गिरावट का मतलब यहाँ से दस परसेंट की गिरावट बड़े प्यार से हो सकती है। वही मैंने आपको समझाया, अठारह रुपये के आसपास इसमें बड़ा सपोर्ट है। अगर आप टेक्निकल चार्ट्स भी देखेंगे तो यहीं आपको बड़ा सपोर्ट दिख रहा है अठारह रुपये के आसपास। और अब अभी चार्ट में हम थोड़ा सा पीछे चलेंगे, पहले फिबोनाची को थोड़ा सा नीचे लेकर चलते हैं। जब हम अगस्त में खरीदारी किए थे और जहाँ पर एफ पी ओ प्राइस लॉन्च हुआ था, हम बारह रुपये पर लाते हैं। अब यहाँ से अगर आप सपोर्ट देखने की कोशिश करेंगे, बहुत ध्यान से समझिएगा, ये जो डेटा मैं आपको समझा रहा हूँ उसको नोट करके रख लीजिएगा। पहला सपोर्ट आपको उन्नीस रुपये पे ही मिल रहा है, परफेक्ट 78.6% रिट्रेसमेंट वाला सपोर्ट आपको उन्नीस रुपये पे ही है, बिल्कुल हमको ये सपोर्ट दिख रहा है। दूसरा सपोर्ट आपको साढ़े सत्रह रुपये पे मिल रहा है। अब ये साढ़े सत्रह रुपये का सपोर्ट क्यों इंपॉर्टेंट है, हम आपको पीछे लेकर चलेंगे, और क्योंकि ये लॉन्ग टर्म चार्ट पे मैंने ये फिबोनाची ड्रॉ किया हुआ है तो इसकी डबल इंपॉर्टेंस हो जाती है। हम अगर थोड़ा सा पीछे चलेंगे तो आप समझेंगे सत्रह रुपये, सत्रह रुपये ये वाला जो रेट है सत्रह रुपये पचास पैसे, और इस रेट को अगर आप कंपेयर करेंगे, समझिएगा बात को, सत्रह रुपये पचास पैसे का जो यहाँ पर रेट आ रहा है 61.8% रिट्रेसमेंट का, वो यहाँ से बिल्कुल मैच खा रहा है। और इसी रेट पर सपोर्ट, बिगेस्ट सपोर्ट अवेलेबल है एज ऑफ now. यानी कि अगर अठारह रुपये का भी सपोर्ट टूट जाता है तो आपके पास साढ़े सत्रह रुपये का सपोर्ट जो है वो बेस्ट परफेक्ट ट्रेड के लिए अवेलेबल हो जाएगा।
नमस्ते, अभिवादन आपका InnocentInvestor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर, उसके बाद बात करेंगे YES BANK की। देखिए आज एनर्जी में थोड़ी सी कमी लग सकती है तो उसके लिए एक वीडियो है, आई बटन पे आप देख सकते हैं। कुछ कारण है, लेकिन आपसे वादा करते हैं जो भी कंटेंट आपको मिलने वाला है वो वैल्यूएबल मिलेगा। एक वीडियो क्लिप मैंने अटैच करी हुई थी और आपको उसमें काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी सपोर्ट को लेकर YES BANK से रिलेटेड। अब आपको बहुत सारे लोग सत्रह रुपये पे सपोर्ट बता रहे थे और मैंने आपको कितना बेहतरीन समय पे, कितने बेहतरीन वीडियो में आपको सारी बातें एक्सप्लेन की हुई थी कि YES BANK के पास जो बेस्ट पॉसिबल सपोर्ट है वो यही है। टेक्निकल इंडिकेटर्स कौन कौन सा यूज़ किया था उसके लिए आप वो वीडियो देख सकते हो या फिर क्लिप में आपने देखा होगा। अब समझिए कि यहाँ से YES BANK बढ़िया एक आपको अच्छा खासा गेन दे रहा है, लेकिन क्या हम इस गेन में पार्टिसिपेट कर पाए? नहीं। हमने आपको एक चीज़ समझाई थी, अगर किसी को लेना भी है छोटी क्वांटिटी में लीजिएगा, इससे बड़ी नहीं। क्यों? इसको समझाकर ही आगे का एक्सप्लेनेशन दूंगा। देखो, अगर मुझे इस बाज़ार में, मैं एक चीज़ बहुत सीरियस होकर कह रहा हूँ, अगर मुझे इस बाज़ार में केवल एक दिन के लिए ये पता चल जाए कि क्या करने पे क्या होगा, यानी कि कौन सा स्टॉक कहाँ मूव करेगा, मैं आपसे यकीनन बता रहा हूँ कि इस बाज़ार से मैं इतना पैसा कमा कर निकल जाऊँगा कि दोबारा मुझे इस बाज़ार पे आ, बाज़ार में आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं ये चीज़ आपको लिख कर दे सकता हूँ, केवल एक दिन मुझे पता चल जाए कौन सा स्टॉक कहाँ मोमेंटम करने वाला है, इतना पैसा कमा लूँगा। तो ऑफकोर्स सी बात है, इस बाज़ार में कोई नहीं जानता क्या होने वाला है। लेकिन उसके बाद आप काम आता है आपका एक्सपीरियंस। मैं आपको हमेशा पैसा कमाने की बात यहाँ पर सोचता हूँ कि आपके जेब में कुछ आए, आपकी जेब से जाए नहीं, और इसके चक्कर में हमें कई सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिस करनी पड़ती हैं। अब यहाँ पर जिनको लग रहा हो कि हमने अपॉर्चुनिटी मिस की, वो हमारी सपोर्ट वाली क्लिप देखेंगे, उनको समझ में आएगा यहाँ पर मैंने खरीदारी की बात क्यों की थी, इसी कैंडल पे क्यों की, इस कैंडल पे क्यों नहीं की, या इसकी क्लोजिंग पे मैंने क्यों नहीं की थी। ये सारी बात आपको एक सीरियस वे में समझनी होगी, तभी आप बातें समझ पाओगे। लेकिन अगर आप सिर्फ और सिर्फ किसी को अच्छा किसी को बुरा मानने लगे तो फिर आप एक साइड जाकर बैठ जाओगे। आप रियलिटी पे फोकस करो और उसी को लेकर चलो। मैंने आपसे कहा फिबोनाची सीखिए तो सीखेंगे, आप ही का फ़ायदा होगा। आज मैंने किया, कल को आप खुद से करने लगोगे। अब आगे बढ़ते हैं एक्सप्लेनेशन पे। आज YES BANK में बहुत बढ़िया मोमेंटम रहा। अगर आप देखेंगे पूरा का पूरा निफ्टी के साथ इसने आ, मतलब आज जैसे बाजार चल रही थी वैसे YES BANK चल रहा था। मुझे अच्छा लगा। क्यों अच्छा लगा? क्योंकि बाजार भी एक गैप अप की, YES BANK भी गैप अप किया। बाजार में एक डिप आया, YES BANK ने भी डिप, डिप लिया, उसके बाद बाजार ऊपर गई, YES BANK भी ऊपर लगभग तीन परसेंट के आसपास, जी हाँ तीन दशमलव दो आठ प्रतिशत के आसपास क्लोजिंग दिया है। बढ़िया परफेक्ट ट्रेड हुआ है क्योंकि बहुत तगड़े सपोर्ट थे। सत्रह रुपये साठ पैसे से घूम गया है, अठारह रुपये नब्बे पैसे आ गया, और यहाँ से यहाँ तक अगर आप जोड़ेंगे ये एक बड़ा गेन है।
सात आठ परसेंट का मोमेंटम नीचे से आ चुका है। तो क्या अब यहाँ पर कुछ और अपॉर्चुनिटी बची है, उसको एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले आपको निफ्टी बैंक का चार्ट दिखाना चाहेंगे। क्यों दिखा रहे हैं हम निफ्टी बैंक का चार्ट? क्योंकि कल जो रिकवरी आई थी वो निफ्टी बैंक के तर्ज पर YES BANK में भी नीचे से आई हुई थी, यानी कि कल जो नीचे से YES BANK चार पाँच परसेंट की रिकवरी दिखाया था वो बिल्कुल निफ्टी बैंक की तरह दिखा था, और आज निफ्टी बैंक में ऊपर से सेल ऑफ आया है और फिर भी YES BANK में सेल ऑफ नहीं आया। ये एक इसके लिए पॉजिटिव साइन है, यानी कि अभी जो उन्नीस रुपये का सपोर्ट है उसको हो सकता है सम्मान दे जाए, अगर उसके ऊपर ट्रेड करने लगता है तो उन्नीस रुपये वाले सपोर्ट पे ये चल जाएगा। लेकिन दिक्कत इस बात की है कि बाजार हद दर्जे की महंगी है, YES BANK भी अभी महंगा चल रहा है, तो ऑफकोर्स सी बात है लोग यहाँ से जो इस सपोर्ट पे खरीदे हैं, और देखो बाजार में आठ दस परसेंट का प्रॉफिट अगर आपको लगता है छोटा है, ये बहुत बड़ा अमाउंट होता है, बैंक आपको साल भर में नहीं देते, तो ऑफकोर्स सी बात है यहाँ पर एक प्रॉफिट बुकिंग आएगी, जो कि बहुत ही नॉर्मल बात है, जेन्युइन बात है। ऐसे मोमेंटम बड़ी न्यूज़ पे आते हैं, उसके चक्कर में आप हमेशा नहीं रह सकते, ठीक है। अब आपको थोड़ा सा डिलीवरी डेटा समझाना चाहेंगे। देखिए आज डिलीवरी परसेंटेज में कमी आई ना हो, लेकिन जो डिलीवरी क्वांटिटी है यानी कि वॉल्यूम वाली जो कैंडल है वो छोटी हो गई, लगभग आधी हो गई। अब ये क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पर जो बाइंग आई वो सपोर्ट के पास आई थी। ध्यान दीजिएगा, हमें आपको नहीं बहुत सारे लोगों को ये बातें पता होती हैं, हम किस तरीके से ट्रेड लेते हैं फ़र्क उसी से पड़ता है। इसका मतलब क्या है कि ऊपर के ज-, ऊपर जाते हुए प्राइस में लोगों को कॉन्फिडेंस नहीं है बाइंग करने में। मुझे भी ये बात अच्छी लगी और रेयर केसेस में ऐसा मुझे लगता है कि जब प्राइस बढ़े और डिलीवरी की क्वांटिटी कम हो जाए, मैं इस चीज़ को गुड मानता हूँ, क्योंकि लोगों को वहाँ पर भरोसा कम होना चाहिए। देखो आई, जो मेरा सामान अभी सौ रुपये का मिल रहा था वही एक सौ पाँच का मिलने लगा, तो ऑफकोर्स सी बात है यहाँ पर कम खरीदार आने चाहिए। ये एक पॉजिटिव साइन है, यानी कि ऊपर के लेवल पर आपको ट्रैप नहीं किया जाता जा रहा है, या फिर रिटेल इन्वेस्टर इस चीज़ से सावधान हो गया कि यहाँ पर उसको फंसाया गया। और एक चीज़ आपको मैं समझाना चाहता हूँ, यहाँ पर लिया हुआ रिटेल इन्वेस्टर उसको मजबूरी में यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर निकलना पड़ा है। कुछ ऐसे लाचार मजबूर थे जिनको यहाँ पर निकलना पड़ा। अगर उन्होंने सपोर्ट वाली वीडियो देखी होती तो कम से कम उस सपोर्ट का, सपोर्ट के सम्मान के लिए आपको यहाँ पर एग्जिट नहीं करना था। और ऐसे लोग जब क्वेरी भेजते हैं अच्छा नहीं लगता है, और यही मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, इसीलिए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, आप समझिए, थोड़ा सा आगे बढ़िए, आपको बातें समझ में आने लगेंगी। आप आज नए हो, कल को आप भी बाज़ार से पैसा कमाने लगोगे। मैं बार-बार एक ही चीज़ कहूँगा, इस बाज़ार में अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटी है और इतनी तगड़ी ताकत आपको मिल गई है कि आप उसका उपयोग नहीं कर, कर पा रहे हो। दिक्कत इस बात की है, जहां आप हज़ार नहीं, करोड़ नहीं, अरब नहीं, खरब भी कमा सकते हो, वहां पर आप मतलब जिस तरीके से रिएक्शन होता है आप लोगों का कि सबको लखपति करोड़पति ही बनना है, तो ऐसे नहीं हो पाएगी बात। आप सोचिए, अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटी है, मतलब करोड़ों कमा सकते हो आप, लेकिन आप गंवाते हो, सौ रुपये गंवाते हो भी तो भी आप गलत कर रहे हो। यहाँ कमाने आए हो ना, चीज़ों को सीखो। मैं कहता हूँ एक शेयर से ट्रेड चालू करो और रियलिटी पे फोकस करो, तभी आप आगे बढ़ पाओगे।
अभी हिस्टोरिकल वॉल्यूम मैं आपको दिखाना चाहूँगा, आप देख लीजिए यहाँ पर काफ़ी चीज़ें अच्छी मुझे लगी। अच्छी इस बात के लिए क्योंकि आज जो डिलीवरी उठी है वो इसके बराबर उठी है। स्टॉक जब गिर रहा था तो लोग खरीद नहीं रहे थे, यहाँ पर लोगों ने खरीदा, अच्छा लगा। सपोर्ट पर लोगों ने खरीदा और सपोर्ट के ऊपर जब प्राइस सात आठ परसेंट ऊपर चला गया लोग बेच दिए। ये चीज़ एक पॉजिटिव साइन है, यानी कि YES BANK में स्पेकुलेशन कम हुआ है। दिक्कत इस बात की है कि बाज़ार महंगी है तो आपको भी थोड़ा सा अलर्ट होने की ज़रूरत है, और अलर्ट तो हमेशा आपको इस वक्त रहना है। क्यों? क्योंकि इस वक्त आपको बहुत सेलेक्टिव होने की ज़रूरत है। अगर आप सेलेक्टिव नहीं रहेंगे दिक्कत बहुत है। दिक्कत इस बात की क्योंकि निफ्टी का पी छत्तीस प्लस है। अब छत्तीस प्लस का पी कितना खतरनाक होता है, अगर आप किसी अच्छे इन्वेस्टर से पूछेंगे वो आपको समझा जाएगा, समझा देगा। इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ पैसा आपका लिक्विड फंड में होना चाहिए। टेक्निकल एनालिसिस आप सीखिए, खुद से करना सीखिए, किसी के भरोसे रहेंगे तो आप उसका सदुपयोग नहीं कर पाएंगे, आप इधर उधर में फंस के रह जाएंगे। ठीक है, अब आपसे एक रिक्वेस्ट, अगर आपको लगा कि इस वीडियो में कुछ वैल्यू है और सच में आप चीज़ों को आगे लेकर चलना चाहते हो तो मैं आपके लिए सपोर्ट के लिए, मैं आपके सपोर्ट के लिए अवेलेबल हूँ। तो आई बटन पे एक वीडियो है, आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। कुछ दिक्कत चल रही है चैनल के साथ, उसको हम सॉल्व करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। अगर नहीं सॉल्व हो, हो पाती है तो उसके लिए एक अल्टरनेटिव मेथड हमने आ, आपके सामने रखा है। अगर आप चाहते हो हमारा सपोर्ट आपके साथ बना रहे और आप सबके साथ हम बने रहें तो बिल्कुल वहाँ पर आइएगा ज़रूर। और आपसे मैं एक वादा किए देता हूँ कि हम भले पैसा कम कमाएं लेकिन हम गंवाएंगे नहीं। आप वादा आपसे इतना है, हम जितनी भी चीज़ करते हैं, हम इंट्राडे ट्रेड करते हैं, आप वहाँ पर भी हमारी परफॉर्मेंस जाकर चेक कर लीजिए। हम स्विंग ट्रेड करते हैं, आप वहाँ पर भी परफॉर्मेंस चेक कर लीजिए। हमने इन्वेस्टिंग भी आपको अगर कराई है, आप वहाँ पर भी हमारी परफॉर्मेंस चेक कर लीजिए। हर एक जगह मैं आपको बैक टेस्ट करने के लिए पूरी की पूरी वीडियोज़ अवेलेबल हैं, आप जाकर देखिए। चाहे इंट्राडे वाली वीडियो देखिए, चाहे स्विंग ट्रेड वाली वीडियो देखिए, चाहे इन्वेस्टिंग वाली वीडियो देखिए। जितनी भी मैंने आपको वीडियोज़ दी हैं, कोशिश यही करता हूँ कि अगर बाज़ार से बहुत ज़्यादा ना कमा पाऊँ, मतलब मैं निफ्टी की बात करता हूँ, अगर निफ्टी दस परसेंट भागे तो हमारा पोर्टफोलियो ग्यारह परसेंट तो भागना चाहिए। ये बात हो गई इन्वेस्टिंग की। स्विंग ट्रेड में हम जब भी ट्रेड लेते हैं पाँच से आठ परसेंट कमाने की बात करते हैं। इंट्राडे में हम मंथली हमारा टारगेट है कम से कम तीन से पाँच परसेंट हम कमा पाएँ, और ये सारी चीज़ें फुलफिल होती रहती हैं। आपको बैक टेस्ट करने के लिए मैं बिल्कुल आज़ादी देता हूँ। और इतनी बैक टेस्टिंग के बाद मैं आपसे वही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आई बटन पे वीडियो है, देखकर हमारे साथ जुड़े रहिएगा। हमारा साथ देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में। यहाँ तक आए हो तो वीडियो लाइक करोगे मुझे अच्छा लगेगा। चैनल सब्सक्राइब कर लेना। लेट्स सी क्या होता है आगे। रास्ते कठिन हैं लेकिन हार नहीं माननी है। आप भी ये चीज़ ठान लीजिए, ये बाज़ार ने अगर आपको नुकसान दिया है तो भी, अगर आप प्रॉफिट में हो तो भी बहुत ज़्यादा इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। खुद पे फोकस कर लीजिए, ये बाज़ार आपको बहुत कुछ देगी। YES BANK में अगर कोई क्वेरी हो YES BANK से रिलेटेड तो पूछिएगा ज़रूर। आज के ट्रेड से मुझे कुछ बुरा नहीं लगा, मतलब अच्छा लगा आज का जैसा ट्रेड हुआ है, इसलिए मैं खुश हूँ YES BANK की आज की परफॉर्मेंस को लेकर। मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में, तब तक के लिए बाय बाय।